Hi friends, my name is Amit Mehta and welcome to WEALTH CHANAKYA। दोस्तों आज का वीडियो जो है हमारा वो पोस्ट लाइफ इंश्योरेंस की स्कीम के ऊपर है। दोस्तों पोस्टल लाइफ इंश्योरेंस बाकी इंश्योरेंस के मुकाबले काफ़ी अच्छा रहता है, जिसमें कि एक लाइफ की सेफ्टी या रिस्क कवर भी होता है और हमारा अच्छा इन्वेस्टमेंट भी हो जाता है। दोस्तों तो पोस्ट में कई तरह तरह के अलग अलग लाइफ इंश्योरेंस है, जैसे कि होल लाइफ इंश्योरेंस सुरक्षा, convertible whole life insurance Suvidha, इसके अलावा Endowment Assurance Santosh कहते हैं जिससे। इसके अलावा दोस्तों जॉइंट लाइफ इंश्योरेंस आप अपने हस्बैंड वाइफ दोनों की करवा सकते हैं। एंटिसिपेटेड Endowment Assurance भी है, इसको सुमंगल के नाम से जाना जाता है। बेसिकली दोस्तों ये एक मनी बैक स्कीम है। इसके अलावा आप अपने चिल्ड्रन की भी पॉलिसी ले सकते हैं दोस्तों। तो अगर आप अपनी पूरी लाइफ के लिए एक सुरक्षा कवर चाहते हैं लंबी अवधि का कि जिसमें return बहुत हो, तो आपके लिए अच्छी स्कीम रहेगी सुरक्षा, यानी कि होल लाइफ अश्योरेंस, तो आपको वो लेनी चाहिए। लेकिन अगर आप आपकी लाइफ अश्योरेंस के साथ साथ एक अच्छा return भी चाहते हैं तो फिर आपको कन्वर्टेबल होल लाइफ इंश्योरेंस लेनी पड़ेगी दोस्तों। लेकिन उसमें होल लाइफ इंश्योरेंस से प्रीमियम आपका बढ़ जाएगा, सबसे कम प्रीमियम आपका सुरक्षा वाली स्कीम में रहेगा। लेकिन दोस्तों अगर आप एक endowment plan चाहते हैं कि आपको रेगुलर टाइम पे एक return मिलता रहे, तो फिर आपके लिए संतोष सबसे अच्छा प्लान है दोस्तों। तो दोस्तों आज जिस PLI की स्कीमों, ये छह स्कीम में से हम जिस स्कीम के बारे में चर्चा करेंगे वो है Endowment Assurance यानी कि संतोष। तो दोस्तों PLI की अगर शुरुआत देखें तो 1884 से हुई है। ये बेसिकली पोस्टल कर्मचारियों के लिए ही पहले शुरुआत की गई थी, फिर इसमें टेलीग्राफ डिपार्टमेंट जुड़ा तो ये टेलीग्राफ डिपार्टमेंट में भी PLI लागू हो गई। तो दोस्तों अब की आ, हम करंटली देखें तो कई सारे सेंट्रल गवर्नमेंट के जो भी एम्प्लॉय है वो PLI ले सकते हैं। इसके अलावा स्टेट गवर्नमेंट के एम्प्लॉय जो भी है वो भी PLI ले सकते हैं, या फिर जो भी PSU है उसमें गवर्नमेंट का 10% या उससे ज़्यादा स्टेक रहता है तो वो PSU के एम्प्लॉय भी ये PLI ले सकते हैं। इसके अलावा नेशनलाइज बैंक है, लोकल बॉडीज़ जो भी है, या फिर ऑटोनोमस बॉडी है, कोई जॉइंट वेंचर है, या फिर BSE nse में लिस्टेड कोई भी कंपनियां हैं, उसके एम्प्लॉय भी PLI policy में ले सकते हैं। तो दोस्तों ये तो बात हो गई कौन PLI कम ले सकता है। और आज की हमारी स्कीम है Endowment Assurance Santosh। तो दोस्तों ये स्कीम बाकी स्कीमों के मुताबिक मुझे अच्छी लगी, क्योंकि इसमें अगर हम देखें तो मैच्योरिटी एज 35, 40 या उससे आगे 5 5 ईयर में, यानी कि 45, 50, 58 और 60 ईयर तक होती है। तो इसमें कौन कौन पार्टिसिपेट कर सकता है ये तो हमने पहले ही कह दिया। तो अब कौन सी एज ग्रुप के लोग ये पॉलिसी ले सकते हैं? तो दोस्तों जो भी संतोष पॉलिसी लेना चाहते हैं उसकी एज ग्रुप है 19 टू 55, यानी कि आपकी मिनिमम एज 19 ईयर होनी चाहिए और मैक्सिमम एज 55 ईयर तक के लोग इसमें अप्लाई कर सकते हैं। और कितने तक की पॉलिसी आप ले सकते हैं?
तो इसमें अगर हम देखते हैं तो बीस हज़ार से लेके पचास लाख रुपए तक की PLI policy कोई भी ले सकता है। अगर इस स्कीम के बारे में और जानें तो इस स्कीम का जब भी आप पहला प्रीमियम भरते हैं तो इसके साथ ही PLI policy शुरू हो जाती है। तो अगर आपने बीस हज़ार की PLI policy ली है या मैक्सिमम पचास लाख की PLI policy ली है, पहला प्रीमियम भरने के बाद आपको एक PLI policy मिल जाएगी, यानी कि एक हार्ड कॉपी मिल जाएगी आपको, और एक पासबुक भी मिल जाएगी, जो कि पूरे इंडिया में लगभग डेढ़ लाख से ज़्यादा post ऑफिस हैं। आप किसी भी post ऑफिस में जाके इसका प्रीमियम भर सकते हैं दोस्तों। और अगर हम देखें तो इसमें लोन फैसिलिटी क्या है, तो तीन साल अगर आपकी PLI policy को कांस्टेंट पूरे हो जाते हैं और आप एक भी प्रीमियम लैप्स नहीं करते तो आप तीन साल के बाद अपनी जमा की गई राशि पे आपको एक लोन भी मिल सकती है। अगर आप चाहें तो तीन साल के बाद सरेंडर कर सकते हैं, लेकिन अगर आपकी इच्छा तीन साल के बाद सरेंडर करनी हो तो PLI policy में आपको बिल्कुल ही अच्छा return नहीं मिलेगा। और अगर आपकी PLI policy अगर आप चाहें तो पाँच साल के बाद अगर आप सरेंडर करते हैं तो फिर आपको बोनस का बेनिफिट और सम अश्योर्ड दोनों ही मिलेगा। पाँच साल के बाद बोनस जो भी आपका PLI policy अमाउंट है, यानी कि अगर आपने बीस हज़ार की PLI policy ली है लेकिन आपकी PLI policy पाँच साल तक अगर दस टेन थाउजेंड तक की पहुंची है तो उसके ऊपर आपका जो भी बोनस होगा वही आपको मिलेगा। तो दोस्तों PLI policy जब भी चूज़ करें तब पहले से ही सोच लीजिए कि आप जितने टाइम के लिए PLI policy ले रहे हैं, स्पेशली ये post की, वहाँ तक आपको मिनिमम प्रीमियम भर सकते हैं तो ही अप्लाई कीजिए, वरना PLI policy मत लीजिए दोस्तों। इसमें सबसे बेस्ट बात यह रहती है कि हमें एक डेथ बेनिफिट मिलता है। अगर एक प्रीमियम भरने के बाद भी पर्सन की डेथ हो जाती है तो पूरी की पूरी सम अश्योर्ड, यानी कि जितने भी पैसे की PLI policy हमने परचेस की है उतने पैसे हमारे नॉमिनी को मिल जाएंगे। अब बात आती है दोस्तों इसमें बोनस की। बोनस इसमें सबसे अच्छा रहता है। तो जो लास्ट डिक्लेयर्ड बोनस अभी चल रहा है वो ये Endowment Assurance यानी कि Santosh प्लान में फिफ्टी टू रुपीज़ पर थाउजेंड है। मतलब कि आपने जितने थाउजेंड की PLI policy ली है उसके ऊपर फिफ्टी टू, फिफ्टी टू रुपीज़ का आपको बोनस मिलेगा। मतलब मान लीजिए कि अगर आपकी PLI policy, अगर आपकी PLI policy मान लीजिए आपने टेन लाख की PLI policy ली है तो फिफ्टी टू में उतने ही ज़ीरो आप, जैसे कि थाउजेंड के पीछे हम जितने ज़ीरो लगाते हैं और, अ, टेन लाख होते हैं उतने ही ज़ीरो आप लगा दीजिए। मतलब कि आपको पर ईयर फिफ्टी टू थाउजेंड का बोनस मिलेगा। अगर आपकी PLI policy पाँच लाख की है तो और आपने सभी प्रीमियम भरे हैं तो पर ईयर आपको मिलने वाले बोनस छब्बीस हज़ार होगा। इसी प्रोपोर्शन में आप अपनी इंश्योर्ड वैल्यू और बोनस गिन सकते हैं। मतलब कि जब भी ईयर कंप्लीट होगा तब ये बोनस आपके अकाउंट में जमा हो जाएगा और आपकी सम अश्योर्ड भी हो जाएगी। तो दोस्तों इस तरह हम अगर PLI policy लेते हैं तो PLI policy में सबसे ज़्यादा फ़ायदा कब रहता है, तो इस PLI policy की ये एंट्री एज 19 से लेके हमने देखा कि 55 ईयर तक की है। तो जो भी पर्सन इस पॉलिसी में जितना जल्दी एंटर करेगा उसको उतना ही बड़ा फ़ायदा होगा। इस पॉलिसी की और हम टर्म्स एंड कंडीशन देखें तो हम चाहे तो अपनी पॉलिसी की मैच्योरिटी एज 35 रख सकते हैं, यानी कि मान लीजिए किसी पर्सन ने अगर 19 ईयर में ली तो वो 35 पे पॉलिसी मैच्योर हो जाएगी। तो मैच्योरिटी पे क्या मिलता है दोस्तों, अगर आपकी मान लीजिए 5 लाख तक की पॉलिसी है तो आपको 5 लाख रुपए मिलेंगे और मैच्योरिटी पे सम अश्योर्ड यानी कि पर ईयर 26,000 का बोनस वो भी मिलेगा। दोस्तों बोनस वेरी करता है, पहले बोनस थोड़ा ज़्यादा रहता था, पर ईयर अब घटता जा रहा है, लेकिन इस ईयर जो भी बोनस ये फिफ्टी टू रुपीज़ का चल रहा है, मतलब छब्बीस हज़ार तो हमें मिलने ही मिलने हैं। आने वाले सालों में हो सकता है ये 48 हो जाए, 50 हो जाए, तो उसी मुताबिक पर थाउजेंड हमें बोनस मिलेगा, या हो सकता है ज़्यादा हो जाए तो फिर हमें ज़्यादा return भी मिलेगा। तो आप चाहे उतने ईयर की पॉलिसी ले सकते हैं, तो 40 ईयर की लीजिए। ऐसे ही मैंने अपनी खुद की कैलकुलेशन की थी, तो दोस्तों मेरी एज अभी 37 ईयर की है और अगर मैं 50 साल का हो जाऊं तब तब के लिए मैं ये पॉलिसी लेता हूं तो करीब करीब मेरे को 30 ईयर तक ये प्रीमियम भरना पड़ेगा। अगर मैं देख लीजिए कि मैं 5 साल की भी पॉलिसी 5 लाख तक की पॉलिसी लेता हूँ तो दोस्तों मेरी पॉलिसी 2033 में मैच्योर हो जाएगी। तो मैच्योरिटी पे मेरी सम अश्योर्ड 5 लाख तो मुझे मिलेंगे, 5 लाख के सामने मुझे पाँच लाख सत्रह हज़ार छः सौ आठ रुपये का प्रीमियम टोटल भरना पड़ेगा और उसके ऊपर मुझे bonus three lakh thirty eight thousand का मिलेगा, यानी कि कुल मिलाकर मुझे मिलने वाली राशि हो जाएगी एट लाख थर्टी एट थाउजेंड। तो दोस्तों ये कर मैंने निकाला कि अगर इस पॉलिसी का मैंने पूरा स्टडी किया और देखा तो अगर आप 10 से 15 साल के बीच में ये पॉलिसी लेते हैं, यानी कि अपनी मैच्योरिटी एज 10 से 15 साल के बीच रह, रखते हैं तो मैक्सिमम return मिलेगा। ये जो मैंने अपनी कैलकुलेशन की थी 37 से लेके 15 ईयर की एज में मेरी पॉलिसी मैच्योर हो जाए तो उसमें मुझे करीब करीब 7.1% का return मिल रहा है। अब हम जब भी ये पॉलिसी देते हैं तो पहले साल इसका जीएसटी लगता है दोस्तों, मतलब कि साढ़े चार टका, साढ़े चार परसेंट जीएसटी जो भी हम प्रीमियम भरेंगे उसके ऊपर लगेगा। फिर दूसरे साल से ये घटकर 2.5% रह जाएगा, फिर आने वाले सभी सालों के लिए 2.5% रहता है। तो आप जब भी पॉलिसी लेने की सोचे ये कैलकुलेशन सिंपली देख लीजिए। इसके अलावा डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट और ये postal life insurance दोनों की वेबसाइट है, इसके ऊपर भी सारी इंफॉर्मेशन अवेलेबल है। और दोस्तों अगर हो सके तो आप एजेंट से ये लीजिए ताकि वो मेडिकल वगैरह में आपकी कुछ हेल्प करवा सके। मेडिकल होने के बाद ही ये पॉलिसी आपकी एक्टिवेट।
इसके अलावा एक और बात रह गई दोस्तों कि अगर आप पाँच लाख तक की पॉलिसी लेते हैं तो इसमें आपको एक पच्चीस रुपये का यानी कि ट्वेंटी फाइव रुपीज़ का कैशबैक प्रीमियम में मिलेगा। तो वो आपको आपके प्रीमियम में से माइनस करना है और उसके ऊपर जीएसटी लगेगा ही लगेगा। तो दोस्तों ये एक बहुत ही अच्छी स्कीम थी, ऐसी स्कीम दूसरी पॉलिसी में होती नहीं। इसमें हमारा इन्वेस्टमेंट का इन्वेस्टमेंट हो जाता है और हमें एक अच्छा सेवन परसेंट का return भी मिल जाता है। तो दोस्तों अगर आप सेवन परसेंट के आसपास का return चाहते हैं और 10 से 15 साल के बीच आपका कोई ऐसा गोल है जिसको आप कन्विंसली फिलअप करना चाहते हैं, तो दोस्तों इसमें डेथ अश्योरेंस यानी कि हमारी लाइफ की सिक्योरिटी भी हो जाती है और हमें एक अच्छा return भी मिल जाता है। तो मेरे को लगा ये स्कीम आपसे शेयर करनी चाहिए। दोस्तों आपके व्यू मुझे बताएं। अगर मेरी चैनल आपको अच्छी लगी हो तो लाइक्स कीजिए, कमेंट्स कीजिए। अगर आपको कुछ भी PLI के बारे में जानना हो तो, और हो सके तो मेरी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।